हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी को अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछे जाने वाला कक्षा दस का हिंदी का वायरल पेपर आप सभी को कराने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और इस पेपर का आप हल ज़रूर देखें, ठीक है। देखिए, आपका जो ये पेपर अर्धवार्षिक होने वाला है उसमें जो पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहता है और यहाँ पे कुछ निर्देश दिए जाते हैं। ये निर्देश आपको पता होना चाहिए और यही निर्देश आपको बोर्ड के परीक्षा में भी देखने के लिए मिलेगा। क्या होता है कि पंद्रह मिनट आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाता है। इसमें दो खंड होंगे, खंड क और खंड ख होता है। बीस अंक का बहुविकल्पी प्रश्न होता है और खंड जो ख होता है उसमें पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा। चलिए पेपर हल करते हैं और सभी प्रश्नों को आपको बताते हैं। देखिए, यहाँ से प्रारंभ होता है खंड क, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न पहले पूछा गया है आपसे। पहला प्रश्न आपका क्या है कि उपन्यास भूले बिसरे चित्र के लेखक हैं। आपको बताना है कि जो भूले बिसरे चित्र के लेखक कौन है। ऑप्शन आपका है प्रेमचंद्र हैं, भगवती चरण वर्मा है, यशपाल हैं या वृंदावन लाल वर्मा है। देखिए, यहाँ पे जरूर याद रखिएगा कि भूले बिसरे चित्र के जो लेखक हैं वो भगवती चरण वर्मा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, शुक्लोत्तर युग के प्रमुख कहानीकारक कौन है? देखिए, इला चंद्र जोशी जी हैं या इसके अलावा मोहन राकेश हैं या विकल्प क और ख दोनों या इनमें से कोई नहीं। देखिए, यहाँ पे शुक्लोत्तर युग के लेखक के बारे में पूछा, प्रमुख कहानीकारक कौन है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इला चंद्र जोशी और मोहन राकेश ये दोनों जो हैं शुक्लोत्तर युग के लेखक हैं, ठीक है। अगला देखिए, सूरज का सातवां घोड़ा हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? ठीक है, सूरज का सातवां घोड़ा जो है हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? निबंध है, उपन्यास है, डायरी है या कविता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ख वाला उपन्यास है। तो सूरज का सातवां घोड़ा क्या है? एक उपन्यास है। अगला प्रश्न देखिए आप, आधुनिक काल की समय अवधि है। तो आधुनिक काल की समय अवधि आप सभी को पता है कि अठारह ईस्वी से लेकर वर्तमान तक के जो समय है आपका आधुनिक काल का समय अवधि माना जाता है। अगला प्रश्न देखिए आप, त्याग पत्र किस विधा की रचना है? ठीक है, आपको त्याग पत्र के बारे में बताना है किस विधा की रचना है, क्या है। तो देखिए, ये एक प्रकार का एक उपन्यास है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ख वाला ऑप्शन सही होगा, त्याग पत्र एक उपन्यास है। अगला प्रश्न देखिए आप, रसखान किस काल की किस शाखा के कवि है? आपको रसखान के बारे में जरूर याद रखना है कि रसखान किस काल की और किस शाखा के कवि हैं। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है, रीति काल की कृष्ण भक्ति शाखा से संबंधित है या भक्ति काल निर्गुण शाखा भक्ति शाखा संबंधित है भक्ति काल की सगुण भक्ति शाखा से संबंधित या इनमें से कोई नहीं। देखिए जो रसखान जी हैं भक्ति काल के सगुण भक्ति शाखा से संबंधित है। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा आपका। अगला प्रश्न देखिए यहाँ सातवां नंबर का, छायावादी युग के प्रमुख लेखक कौन है? यानी छायावादी युग के लेखक के बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पे छायावादी युग के देखेंगे तो राम कुमार वर्मा जो हैं ये छायावादी युग के प्रमुख लेखक माने जाते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आठवां नंबर का कि द्विवेदी युग की काल अवधि मानी जाती है, मानी जाती है यानी कि द्विवेदी युग जो है उसकी काल अवधि कब से कब तक मानी जाती है, ठीक है। तो देखिए द्विवेदी युग जो है उन्नीस सौ ईस्वी से लेके उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी तक के बीच का जो समय है द्विवेदी युग की काल अवधि मानी जाती है। इसका सही जवाब क्या होगा? ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। उन्नीस सौ से लेकर उन्नीस सौ अट्ठारह तक के बीच का जो समय है द्विवेदी युग का समय अवधि माना जाता है। अगला देखिए, अद्भुत आलाप के कवि कौन है? अद्भुत आलाप के कवि बताना है, ठीक है। देखिए अद्भुत आलाप के कवि जो हैं कौन है? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं, मैथिली शरण गुप्त हैं या हरि अवध हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि अद्भुत आलाप के जो कवि हैं वह महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, यामा के रचयिता का नाम बताना है कि जो यामा है किसके द्वारा लिखा गया है। तो ये सभी को पता होगा कि महादेवी वर्मा के द्वारा रचित यामा है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ख वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारह नंबर का क्या है कि विपत्ति बटावन बंधु बाहु बिनु करो भरोसो का को में रस की पहचान आपको बताना है कि इसमें रस कौन सा है आपका। देखिए विपत्ति, विपत्ति से आ गया, आपके ऊपर कोई विपत्ति पड़ेगा तो विपत्ति होगा तो आप दुखी होंगे, करुण होंगे, ठीक है। तो इसमें कौन सा रस आ गया? करुण रस। इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इससे आप पहचान कर सकते हैं कि इसमें कौन सा रस आपका आ रहा है। अगला देखिए, हृदय सिंधु में उठता स्वर्गिक ज्वार देख चंद्रानंद पंक्ति में अलंकार आपको बताना है कि इसमें कौन सा अलंकार है। देखिए हृदय सिंधु में उठता, ठीक है, यहाँ पे जो आपका अलंकार होगा उपमा अलंकार, यानी कि उपमा अलंकार होगा। कौन सा अलंकार होगा? उपमा। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि हृदय सिंधु में उठता स्वर्गीय ज्वार देख चंद्रानंद पंक्ति में जो अलंकार है उपमा अलंकार है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ ध्यान दीजिए तेरह नंबर का, सुनत सुमंगल बैन मन प्रमोद तन पुलक भर सरल सरोहु नयन तुलसी भरे स्नेह जल। इस इन पंक्तियों के दूसरे और चौथे, देखिए आपको ये पता होना चाहिए कि दूसरे और चौथे चरण में कितनी कितनी मात्राएं होती है। तो इसमें दूसरा चरण हुआ और तीसरा चरण में तेरह तेरह मात्राएं आती हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। अगला देखिए, अध्यक्ष शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग बताना है कि अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग होगा। देखिए इसका करेंगे तो अधिधन यक्ष होता है, क्या होता है? अधिधन यक्ष होता है, इसलिए यहाँ पर उपसर्ग क्या हो जाएगा?
अधि हो गया। उपसर्ग मतलब किसी शब्द के प्रारंभ में कौन सा दूसरा अक्षर या शब्द जुड़ा होता है वही उपसर्ग कहलाता है। तो यहाँ पर क्या जुड़ा है? अधि जुड़ा है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? घ वाला ऑप्शन क्या होगा? सही हो जाएगा। अगला देखिए, पंचानन का समास विग्रह क्या होगा? कि पंचानन में कौन सा समास है और इसमें आपको बताना है कि इसका समास विग्रह करेंगे तो क्या होगा। देखिए यहाँ पे होगा पांच सिरों का समाहार, पांच पत्रों का समाहार, पांच प्रलयों का समाहार, पांच तत्वों का समाहार। देखिए पंचानन, पंचधन आनन, आनन मतलब होता है अंग ना, इसका मतलब हुआ कि पांच सिरों का जो समाहार होता है वही इसका समास विग्रह हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, पंचानन का समास विग्रह। ठीक, अगला देखिए, सुहाग शब्द का तत्सम रूप बताना है। तत्सम मतलब होता है कि आपको शुद्ध रूप बताना है कि सुहाग का शुद्ध रूप क्या होता है। देखिए स्वामी, सुहागा, सौभाग्य या दुर्भाग्य। तो सुहाग का याद रखिएगा सौभाग्य होता है, इसका शुद्ध रूप क्या होता है? सौभाग्य होता है। ठीक है, अगला देखिए सत्रह नंबर का सवाल क्या है कि युष्माभि रूप में युष्मद शब्द का है। आपको बताना है कि युष्माभि जो है इसमें आपको विभक्ति बताना है और साथ में आपको क्या बताना है? वचन बताना है। देखिए युष्माभि में जो होता है तृतीय विभक्ति होता है और बहुवचन रूप होता है। क्या होता है? तृतीय विभक्ति बहुवचन। तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए प्रश्न आप, निम्नलिखित में मिश्र वाक्य बताना है कि इसमें से मिश्र वाक्य कौन सा है। ठीक है, इसमें मिश्र वाक्य बताना है। देखिए पढ़िए पढ़े ध्यान से, फिर मिश्र वाक्य बताइएगा। अवनी आई और पढ़ने बैठ गई, बच्चे दूध पीकर सो गए, अध्यापक सामने सब शांत रहते हैं, जो झूठ बोलते हैं उन पर विश्वास मत करो। देखिए मिश्रित वाक्य की पहचान होता है ना कि उसमें और शब्द से दो वाक्य जुड़े होते थे। देखिए अवनी आई और, ठीक, यहाँ पे बैठ गए, तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही होगा, ये मिश्रित वाक्य के अंतर्गत आता है। अगला देखिए उन्नीस नंबर का, अध्यापक द्वारा कक्षा का जायजा लिया गया, वाक्यों में प्रयुक्त वाच्य आपको बताना है कि इसमें वाच्य कौन सा है। अध्यापक द्वारा कक्षा का जायजा लिया गया, तो इसमें कौन जायजा ले रहा है? अध्यापक, और अध्यापक क्या हो जाएगा? कर्ता यहाँ हो जाएगा। इसमें कौन सा वाच्य हो जाएगा? कर्तवाच्य। जब कर्ता रहता है तो वहाँ पर कर्तवाच्य हो जाता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला सही हो जाएगा। ठीक, कर्म की प्रधानता रहता तो वह कर्मवाच्य हो जाता। समझ में आ गया ना? तो यहाँ पे कर्तवाच्य होगा आपका। अगला देखिए बीस नंबर का, बीसवां क्या है? मन की कोमलता अक्सर चोट रखा जाती है। मैं पद में परिचय आपको बताना है कि क्या क्या यहाँ पे कोमल के, कोमलता के बारे में क्या दिया है। भाववाचक संज्ञा, स्त्रीलिंग, एक वचन, कर्मकारक है या विशेषण है, गुणवाचक है, स्त्रीलिंग, एक वचन, मन विशेष्य है, जातिवाचक संज्ञा है, स्त्रीलिंग है, एक वचन कर्ता कारक है, भाववाचक संज्ञा है, स्त्रीलिंग है, बहुवचन है, कर्ता कारक है। तो जो कोमलता होता है, कोमलता को याद रखिएगा कि ये भाववाचक संज्ञा है, स्त्रीलिंग है, एक वचन और कर्म कारक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला आपका खंड ख प्रारंभ होता है। यहाँ पे देखिए किस प्रकार के सब प्रश्न आपके आएंगे और कितने कितने नंबर के सभी प्रश्न आपके हाफ ईयरली में आते हैं। इक्कीस नंबर का देखिए, निम्नलिखित गद्यांश में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा? छः नंबर का रहेगा। आपको इन प्रश्नों में क्या करना रहता है, तो ये आपके सामने एक गद्यांश देता है। इन गद्यांशों को पढ़ के इसका क्या करना रहता है कि इसका संदर्भ देना रहेगा, ठीक, और या गद्यांश के पाठ का नाम या लेखक का नाम आपको लिखना रहता है, अथवा हम करके दिया, चाहे संदर्भ लिखिए, चाहे केवल गद्यांश के पाठ का नाम लिख दीजिए या लेखक का नाम लिख दीजिए। इसके अलावा रेखांकित अंश की जो व्याख्या करना है तो अपने शब्दों में रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहेगा और साथ में निबंध किस मानसिक स्थिति में लिखे जाते हैं, तीन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न है ख है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे से एक ही प्रश्न करना रहता है। अब क और ख दिया है, लेकिन क और ख में से दोनों में से केवल एक ही गद्यांश का आपको हिंदी में संदर्भ लिखना है। समझ में आ गया ना? देखिए यहाँ से दिया है कुसंग का ज्वार सबसे भयानक होता है। आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है। पढ़ने के बाद इससे संबंधित आपके देखिए किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए हैं वो देख लीजिए आप। यहाँ पे पाठ का नाम लिखना है कि किस पाठ से लिया गया और किस लेखक ने लिखा है इसके बारे में, या रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, या युवा पुरुष की संगति के बारे में क्या कहा जा सकता है इसके बारे में आपको क्या करना रहता है, लिखना रहता है। ये टोटल छः नंबर का रहता है। अगला देखिए, पद्यांशों में से किसी एक का नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर देना रहता है। तो पद्यांश दिया रहता है, अब इस दो पद्यांश दिए हैं, दोनों पद्यांशों में से किसी एक का ही आंसर आपको संदर्भ लिखना रहेगा और उसका हिंदी में अपने शब्दों में व्याख्या करना रहेगा। जैसे देखिए यह आपके सामने पद्यांश, इसको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना रहे। पढ़ने के बाद यहाँ पे इससे संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं आपको बता रहे हैं कि प्रस्तुत पद्यांश के संदर्भ हिंदी में व्याख्या कीजिए तथा काव्य सौंदर्य का स्पष्टीकरण भी करना रहता है आपको, ठीक। इसके अलावा किस कारण सीता जी के माथे पर पसीना आ रहा था और होंठ सूख गए थे, आपको इस पढ़ेंगे वाक्य तो स्पष्ट रूप से आपको इसका व्याख्या करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक। श्री राम के नेत्रों में आंसू क्यों आ गए, तो इसको पढ़िएगा, जब पढ़ेंगे तो इसके वाक्य से आपको पता चल जाएगा। अगला देखिए आपको ये इसका आंसर आ रहा है तो ठीक, नहीं तो ये ख वाला कर सकते, दोनों में से किसी एक को ही करना रहता है, ठीक है। देखिए अगला क्या है, मेरे जीवन का आज मुख तेरी छाया से हो मिला, यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िए। इससे भी क्या करना है, संदर्भ लिखना है। फिर इसके बाद क्या है, कवित्री अपने जीवन को हिमालय के समान जीना चाहती है, इस कथन का तात्पर्य लिखना है। कवित्री ने क्या कामना, आ, कामना व्यक्त की है, इसके बारे में आपको बताना है।
अगला देखिए किस प्रकार से प्रश्न आता है। देखिए निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उन, उनकी किसी एक प्रमुख रचना का नाम भी लिखना है। जैसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हुआ, जयशंकर प्रसाद, रामचंद्र शुक्ल, तो इन तीनों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना है और उनकी प्रमुख रचनाएं लिखना रहता है। टोटल पाँच नंबर का रहता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना रहता है। जैसे सूरदास हुआ, सुमित्रानंद पंत हुआ, बिहारी लाल, इन तीनों कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय आपको लिखना है। टोटल कितने नंबर का रहता है? टोटल पाँच नंबर का ये प्रश्न रहता है। समझ में आ गया ना। अगला प्रश्न देखिए आपको किस तरह प्रश्न आएगा संस्कृत से संबंधित। निम्नलिखित संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना रहता है। टोटल कितने नंबर का रहता है? पाँच नंबर का रहता है। आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है, पढ़ने के बाद इसका संदर्भ लिखना रहता है। देखिए यहाँ पर संदर्भ पूछा, आपको संदर्भ लिखना है, साथ में अपने शब्दों में हिंदी में क्या करना रहता है, इसका अनुवाद करना रहता है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा, संदर्भ लिखिएगा, संदर्भ के साथ में हिंदी में अपने शब्दों में व्याख्या कर लीजिएगा। अब देखिए इसके अलावा ब वाला दिया है, चाहे आप अ कीजिए चाहे ब कीजिए, इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको देना है, ये समझ लीजिए। तो यहाँ से यहाँ तक पढ़िए, संदर्भ लिखिए, व्याख्या कर लीजिए। आप देख लीजिए ध्यान से इस प्रश्नों को। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित संस्कृत पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में क्या करना है, आपको अनुवाद करना है। पाँच नंबर का। आप यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िए, इसका संदर्भ लिखिए और इसके साथ में आपको क्या करना है, हिंदी में अनुवाद करना रहता है। तो दो प्रश्न में से केवल एक ही प्रश्न का आपको करना रहता है। देखिए आपका अगला नंबर का प्रश्न क्या है कि अपनी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड से कंठस्थ किए हुए श्लोक आपको लिखना है। दो नंबर का रहता है। एक श्लोक आप संस्कृत में याद कर लीजिएगा, उसे हिंदी में लिख दीजिएगा, चाहे बोर्ड का एग्जाम हो चाहे हाफ ईयरली हो, दोनों में यह प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा। अगला है कि निम्नलिखित किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना रहता है। तो ये आपके सामने चार प्रश्न दिए संस्कृत से संबंधित, इसका उत्तर भी आपको संस्कृत में ही देना रहेगा। दो में से केवल दो ही करना और दोनों एक एक नंबर का रहता है, इस प्रकार दो नंबर आपको इस पर मिलेगा। जैसे वाराणसी नगरी केसा संगम स्थली अस्थि, तो इसका संस्कृत में ही आपको आंसर देना पड़ेगा। समझ में आ गया ना ये चीज़। इसी प्रकार चार प्रश्न देखिए आपके सामने दस तक चार प्रश्न, चार में से दो का ही उत्तर देना है। अगला देखिए प्रश्न क्या है, आपकी चचेरी दादी दीदी कॉलेज में दाखिला लेना चाहती है, किंतु आपके चाचा जी आगे की पढ़ाई न करवाकर उनकी शादी करवाना चाहते हैं। इस बारे में अपने चाचा जी को समझाने हेतु एक पत्र लिखना है, यानी कि आपको पत्र लिखना रहेगा, चार नंबर का रहेगा। या अथवा में देखिए ये दिया रहता है, स्वास्थ्य विभाग द्वारा आपके क्षेत्र की गंदगी की ओर कोई ध्यान न दिए जाने पर किसी दैनिक पत्र के संपादक को पत्र लिखना रहता है। तो इस प्रकार से आपके पेपर में पत्र लिखने के लिए भी आएगा, आपको इस पर क्या करना है, लिखना है, जिससे आपको लिखेंगे तो चार नंबर इस प्रश्न पर मिलेगा।
अगला देखिए क्या है, आपको क्या करना है कि निबंध लिखना है। जैसे आपको चार पाँच पॉइंट दे दिए जाते हैं, इन पॉइंटों में से क्या करना है, आपको निबंध लिखना है। जैसे स्वदेश प्रेम, नारी शिक्षा का महत्व, वर्षा ऋतु, देशाटन के लाभ। तो इस पर आप निबंध लिखेंगे तो टोटल सात नंबर का ये प्रश्न आपके रहेंगे, ठीक है। तो चारों में से जिस पे आपको निबंध याद हो उस पर आपको लिखना है। अगला देखिए सातवां नंबर का जो सवाल है, स्वपठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक खंड के प्रश्नों का उत्तर लिखना रहता है। टोटल कितने नंबर का रहेगा? टोटल तीन नंबर का रहता है। देखिए यहाँ से लेके पहले सभी प्रश्नों को देख लीजिए, ठीक, यहाँ तक दिया है, लेकिन सभी प्रश्नों को आपको करना रह, नहीं रहता है। जिस जिला के आप छात्र हैं वहाँ पे आपके स्कूल में जो खंडकाव्य पढ़ाया जाता होगा उसी खंडकाव्य को करना रहता है। जैसे यहाँ पे बताते हैं कि जितने भी आपके गाजीपुर क्षेत्र के जो जितने भी विद्यार्थी हैं उनको मुक्तिदूत खंडकाव्य ही करना रहता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, आप मुक्तिदूत खंडकाव्य को ही हल कीजिएगा। इसके अलावा जितने भी प्रश्न आपके सामने रहेंगे सभी प्रश्नों को आपको छोड़ देना रहता है। तो देखिए ये आपका एक हिंदी का वायरल पेपर था। इस पेपर को आप संपूर्ण देख के संपूर्ण पेपर को हल करके आप हाफ ईयरली पेपर देने चले जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।